एक ओंकार सतनाम करता पुरख ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਜੂਨੀ ਸੈਭੰ ਗੁਰਪ੍ਰਸਾਦ ਜਪ ਆਦ ਸੱਚ ਜੁਗਾਦ ਸੱਚ ਹੈ ਵੀ ਸੱਚ ਨਾਨਕ ਹੋਸੀ ਵੀ ਸੱਚ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। Dear students, in this video I will be covering the concept heteroatoms and functional group. पिछली वीडियोस में हमने पढ़ा था कि Carbon के साथ चार बॉन्ड होते हैं एंड एच वगैरह लगा होता है, है ना, हमने पिछली वीडियो में पढ़ा था। अब एच के अलावा अगर कोई और एटम लगा हो तो उसे हेट्रो एटम कहते हैं। हेट्रो एटम याद रखना, atom other than carbon and hydrogen in, इसको क्या कहते हैं, means in carbon compounds are called atom other than carbon and hydrogen in organic compounds are called heteroatoms. Organic compound में Carbon एंड हाइड्रोजन के अलावा कोई भी एटम होगा उसे क्या कहते हैं, हेट्रो एटम कहते हैं। सो, अब हेट्रो एटम से ही हमारे को पता चलता है कि किसी ऑर्गेनिक कंपाउंड की क्या प्रॉपर्टीज होंगी, तो उसे क्या कहते हैं, फंक्शनल ग्रुप। अब हेट्रो एटम तो मैंने बता दिया, अब मेरी बात सुनो, सबसे पहले हेट्रो एटम कौन सा लगा हो सकता है, means chlorine, bromine, iodine, fluorine, means halogens वाले अगर कोई लग जाए, मीन्स सबसे पहला हम फंक्शनल ग्रुप मीन्स जो उनका हेट्रो एटम लगा होता है ना, वो बताता है कि ये कौन से ग्रुप का मेंबर होगा, और हेट्रो एटम से हम बता देते हैं कि हाँ इसकी प्रॉपर्टीज़ ऐसी होंगी, मीन्स एक प्रॉपर्टीज़ डिफाइन हो जाती हैं। सो अगर हेट्रो एटम्स हेलोजन्स वाले ग्रुप में से लगा हो, मीन्स सबसे पहले हेलोजन्स Carbon के साथ बहुत जल्दी अटैच होते हैं। सो हेलोजन्स में क्या आते हैं, क्लोरीन, ब्रोमीन, फ्लोरीन, आयोडीन, ये सेवनटीन्थ ग्रुप वाले एलिमेंट्स। तो अगर सेवनटीन्थ ग्रुप वाले एलिमेंट्स में से कोई भी Carbon के साथ जुड़ जाए, आप जैसे यहाँ पे क्लोरीन, बाकी सारे एच एच ही है, मीन्स हर Carbon के साथ चार बॉन्ड ही हैं, देखो एक दो तीन चार, पर इसके साथ एक क्लोरीन लग गया तो हेट्रो एटम क्या हो गया, क्लोरीन, और इसको हम क्या कहेंगे, क्लोरोइथेन। इसका नाम, सॉरी क्लोरो, एक Carbon है ना, तो इसका नाम होगा क्लोरोमीथेन, क्लोरोमीथेन, क्योंकि एक Carbon है और सभी में सिंगल बॉन्ड है इसलिए क्लोरोमीथेन। अगर दो Carbon लगे हो, मीन्स दो दो Carbon अटैच्ड हो, हर Carbon के साथ कितने बॉन्ड होते हैं मेरे बच्चों, चार, हर Carbon के साथ चार बॉन्ड। अब हमारे यहाँ पे जैसे क्लोरीन लग गया, हर Carbon के साथ चार बॉन्ड तो रहे, पर यहाँ पे क्लोरीन लग गया, तो इसको हम क्या कहेंगे, क्लोरो, कितने Carbon है, दो, क्लोरोइथेन, क्लोरोइथेन।
अब यहाँ पे बी आर ब्रोमीन भी लगा हो सकता है, यहाँ पे आयोडीन भी लगा हो सकता है। चलो मैं ये इसके साथ ब्रोमीन लगा देता हूँ। अच्छा, अगर हेलोजन लगाओ ना तो इस ग्रुप को पता क्या कहते हैं, हेलो एल्केन्स। मीन्स इसको क्या कहते हैं, हेलो एल्केन्स। सो ये फंक्शनल ग्रुप हेलो एल्केन्स बन जाता है। तो हेट्रो एटम एक ग्रुप, ग्रुप की प्रॉपर्टीज डिसाइड करते हैं। मीन्स एक ऑर्गेनिक कंपाउंड की प्रॉपर्टीज क्या होंगी, एक ग्रुप बना देते हैं और उस ग्रुप को फंक्शनल ग्रुप कहते हैं। सो फंक्शनल ग्रुप की डेफिनेशन क्या होगी, ध्यान से सुनना। Atom or a group of atom that defines the structure of organic compound. Atom, एक बारी फिर से सुन ले, atom, functional group is an atom or group of atom that defines the structure or properties of a particular family of organic compound. ये डेफिनेशन बेस्ट रहेगी। Atom or a group of atom that defines the structure or properties of particular family of a organic compound. ये एटम है ना, मींस क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन या फिर ग्रुप ऑफ एटम, इसको हम ग्रुप ऑफ एटम कह सकते हैं। क्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, मींस यहाँ पे भी ब्रोमीन हो सकता है। एटम और group of atom that defines the structure or properties of particular family of compounds. तो मीन्स ये फैमिली क्या बन गई है हमारे पास, हेलो एल्केन्स, मीन्स हेलोजन्स है और साथ में एल्केन्स है। तो इसको हम क्या कहेंगे, इस फंक्शनल ग्रुप को हेलो एल्केन्स। और इसके अंदर हेट्रो एटम क्या है, देखो क्लोरीन, इसका क्लोरीन, इसका ब्रोमीन, इसका नाम क्या होगा, ब्रोमो प्रोपेन, क्योंकि तीन Carbon है इसलिए प्रॉप। अब यहाँ पे अगर आयोडीन भी लगा हो सकता है, हेलोजन सेवनटीन्थ ग्रुप में आयोडीन भी आता, तो इसका नाम क्या होना था, iodo propane, iodo, I O D O, फिर प्रोपेन। मीन्स यहाँ पे भी फ्लोरीन एफ भी हो सकता है, तो इसको हम क्या कहते हैं, फ्लोरो इथेन। सो मैंने आपको हेलो एल्केन्स नाम का पहला फंक्शनल ग्रुप करवा दिया। और फंक्शनल ग्रुप्स क्या होते हैं और हेट्रो एटम्स क्या होते हैं ये भी बता दिया। Atoms other than carbon and hydrogen are called heteroatoms. और उसके बाद हम क्या कह सकते हैं, फंक्शनल ग्रुप की डेफिनेशन, एटम और group of atoms that defines the properties of particular family of organic compound is called functional group. Functional group is an atom or group of atom that defines the properties or group of, uh, particular family, uh, of a particular compounds. दोबारा से सुनना, atom or group of atom that defines the properties of particular family of organic compound. ठीक है जी, याद रखना ये डेफिनेशन को। मीन्स ये एक पर्टिकुलर फैमिली की प्रॉपर्टीज बता रहे हैं, ऑर्गेनिक कंपाउंड्स की एक पर्टिकुलर फैमिली क्या हो गई है हमारी, हेलो एल्केन्स। तो हमारा फंक-, फर्स्ट फंक्शनल ग्रुप हेलो एल्केन्स खत्म हो गया।
सो याद रखना हेलो एल्केन्स के बारे में। अब हम अगला फंक्शनल ग्रुप करने वाले that is alcohol means second functional group. Heteroatom, atom other than carbon and hydrogen in the chain is called, are called heteroatoms. फिर हमारी फंक्शनल ग्रुप, फंक्शनल ग्रुप की डेफिनेशन होगी, functional group is a atom or group of atom that define the structure and properties of particular family of organic compound. So ये फंक्शनल ग्रुप की बता दी, और मैंने यहाँ पे प्रैक्टिकली हेट्रो एटम क्या, क्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, और फंक्शनल ग्रुप क्या हो गया हमारा, halo alkanes. So functional group हमारा हेलो एल्केन्स हो गया। तो अब हम मींस हेलो एल्केन्स को हम रिप्रेजेंट पता कैसे करते हैं, मींस ऐसे bond, single bond C L, क्योंकि देखो सिंगल बॉन्ड सी एल है ना, या सिंगल बॉन्ड बी आर, या सिंगल बॉन्ड एफ, या सिंगल बॉन्ड आई, ठीक है, ये एटम हो गया ना। मीन्स इसे हम क्या कहते हैं, इन्हें हेट्रो एटम कहते हैं, और इससे एक स्पेशल प्रॉपर्टीज डिफाइन हुई ऑर्गेनिक कंपाउंड्स की, तो उसे हम फंक्शनल ग्रुप कहेंगे। फंक्शनल ग्रुप क्या हो गया, हेलो एल्केन्स। अब हमारा अगला फंक्शनल ग्रुप आ रहा है अल्कोहल्स। अगला functional group alcohol. Alcohol means Punjabi शराब। सो, अब अल्कोहल का फॉर्मूला क्या होता है, मींस अल्कोहल वो होता है, मींस Carbon लगा है, Carbon के साथ चार बॉन्ड लगे हैं और पीछे ओ एच लगा है, that is alcohol. Alcohol है, चार बॉन्ड लगे हैं, पीछे ओ एच लगा, सो वो अल्कोहल हो गया। अब मीन्स इसका नाम पता क्या होगा, एक है ना मिथ, मिथेन ऑल, शराब के पीछे ओ एल लगा होता है और हर शराब के फॉर्मूला के पीछे ओ एच लगा होता है। मीन्स अगर दो Carbon अटैच कर दें तो यहाँ पे ओ एच, हर Carbon के साथ चार बॉन्ड लगा दिए, एक दो तीन चार, और इसका नाम होगा इथेन ऑल, इथेनॉल कहते हैं इसे, ठीक है, क्योंकि दो Carbon है और पीछे ओ एच लग गया। अगर हम तीन Carbon लगा दें और सभी के साथ ऐसे एच एच एच, यहाँ पे भी एच मेरे बच्चों, और पीछे लग जाए ओ एच, तो उसका नाम क्या होगा, प्रोपेनॉल। ऐसा चलता जाएगा सीन, प्रोपेनॉल, ऑल ऑल, पीछे ओ एच लगा। तो इसका फॉर्म लिखने का तरीका क्या होगा, इसका formula C H three O H. देखो इसका क्या, इसको कैसे लिखेंगे, C two H five O H. इसे कैसे लिखेंगे, C three H seven O H, ठीक है। और मीन्स इसका हेट्रो एटम क्या हो गया, ओ एच।
और इसको हम फंक्शनल ग्रुप मीन्स ये फंक्शनल ग्रुप अल्कोहल हो गया, और इसको रिप्रेजेंट कैसे करते हैं अल्कोहल को, single bond O H. So heteroatom, atom other than carbon and hydrogen, so in the carbon chain are called heteroatoms, and functional group is a atom or group of atom that defines the structure or properties of particular family of organic compound. Means functional group इससे यानी हमारे OH से एक पर्टिकुलर फैमिली अल्कोहल की पहचान हो गई। सो, ये हमारा फंक्शनल ग्रुप अल्कोहल हो गया, फंक्शनल ग्रुप अल्कोहल। और इसको हम लिखते कैसे, रिप्रेजेंट सिंगल बॉन्ड OH के साथ। देखो सिंगल बॉन्ड है ना, तो सिंगल बॉन्ड OH के साथ रिप्रेजेंट करते हैं। सो, अब हमारा अल्कोहल भी ख़त्म हो गया। जो लोग शराब पीते हैं ना, बेसिकली वो इथेनॉल होती है। और देखो अभी रिसेंटली पंजाब में 200-300 बंदा मर गया। बेसिकली वो शराब में जो उनसी मिक्सिंग होती है मीथेनॉल की, ये खतरनाक होती है। तो बेसिकली मीथेनॉल जब मिक्स हो जाती है ना, ये इम्प्योरिटी होती है। तो अगर ये मिक्स हो गई ना ये चीज़, तो बंदा मर जाएगा या फिर वो ब्लाइंड हो जाएगा। तो अभी जो सा भी पंजाब में नकली शराब जिन्होंने पी थी, 300 बंदों में से 200 बंदे मर गए और 100 बंदे अंधे हो गए हमेशा के लिए। तो इथेनॉल इंडस्ट्री में बहुत यूज़ होता है, बेसिकली इंडस्ट्रियल सॉल्वेंट है इथेनॉल। अब फिर इसीलिए तो उसके अंदर मिक्स करा जाता है मीथेनॉल, ताकि जो उनसे भाई ये लोग हैं वो शराब पी के मीन्स गिरे ना पड़े हो, तो इसीलिए क्या मिक्स कर दिया जाता है, मीथेनॉल। मीथेनॉल क्या करता है बीच में, ताकि उसका मिसयूज़ ना हो इथेनॉल का, तो मीथेनॉल मिक्स कर दिया जाता है ताकि अगर कोई बंदा पिए तो मर जाए मीन्स, और इसीलिए मिक्स करा जाता है। बेसिकली क्या हुआ, जो उनसी नकली शराब थी उसमें बेसिकली क्या मिक्सिंग हो गई, मीथेनॉल की मिक्सिंग हो गई, तो इसीलिए लोग मरे थे। सो हमारा अभी दो फंक्शनल ग्रुप हम डिस्कस कर चुके हैं, बाकी फंक्शनल ग्रुप नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे।